Hey guys, आज हम बात करने वाले हैं Vivo Apex 2020 के बारे में तो ये phone बहुत ही ज़ादा interesting phone है क्योंकि आपको पता होगा कि Vivo Apex जो series है इसमें आपको बहुत ही नए-नए concept phone देखने को मिलता है जो आपको normally कोई भी phone में देखने को नहीं मिलता है जैसे आपको पता होगा कि Vivo Apex series में आपको पहली बार pop-up selfie mechanism देखने को मिला था ठीक वैसे ही यहाँ पर आपको Vivo Apex 2020 में बहुत सारे नए-ने features देखने को मिल जाएगा तो यहाँ पर सबसे पहला जो feature है या फिर जो पहला चीज है आपको इस poster से पता चल जाएगा तो यहाँ पर आप clearly देख सकते हैं यहाँ पर mention किया गया है 120 तो यहाँ पर दो चीज ऐसे हो सकते हैं जो इस phone में आपको देखने को मिलेगा पहला चीज यह है कि यहाँ पर आपको 120 degree का waterfall display देखने को मिल जाएगा और साथ में साइद इस phone में 120 hertz का refresh rate भी देखने को मिल सकता है यह दोनों ही चीज़े इस phone में साइद आपको देखने को मिल जाएगा और जो इस phone का display है guys बहुत ही जादा अच्छा है आप देख सकते हैं कितना अच्छा view इस phone में आपको देखने को मिल जाएगा और इस phone के कुछ बाकी specs के बारे में बात करें तो यहाँ पर आपको 5G support in build देखने को मिल जाएगा इस phone में आपको snapdragon 865 का powerful processor देखने को मिल जाएगा क्योंकि obviously यहाँ पर आपको 5G का support मिल रहा है साथ में यहाँ पर आपको बहुत सारे नए-ने फ्लैक्सिव वाले चीज़े इस phone में आपको देखने को मिल जाएगा और यहाँ पर अगर आप इस phone के back design को अगर अच्छे से देखे तो आप देख सते हैं यहाँ पर जो camera casing है यहाँ पर आपको circular design में देखने को मिल जाएगा जैसे आपको ने-ने जितनमी OnePlus की devices देखने को मिलते हैं OnePlus 70 Pro में उसमें भी आपको यही design देखने को मिल जाएगा ठीक ऐसे यहाँ पर आपको circular design इस phone में भी देखने को मिल जाएगा लेकिन यहाँ पर जब camera है यह थोड़ा सा अलग आपको इस बार देखने को मिलेगा क्योंकि हमें इसको देखके यही लग रहा है कि यहाँ पर आपको पीछे dual camera देखने को मिल जाएगा साथ में जो primary camera है यह होगा 48MP का जी हाँ यहाँ पर आपको primary sensor मिलेगा 48MP का साथ में यहाँ पर आपको एक periscope lens में मिलेगा आप देख सेते हैं जो circular design है उसके अंदर आपको एक square cutout देखने को मिलेगा तो यह एक periscope lens है तो हमें ऐसा लगता है कि यह directly टकर देने वाला है Samsung Galaxy S20 Ultra को क्योंकि वहाँ पर भी आपको बहुत ही जादा powerful camera देखने को मिलता है और साथ में बहुत ही अच्छा zoom भी देखने को मिल जाता है क्योंकि Samsung Galaxy S20 Ultra में आपको 100x तक का digitally zoom देखने को मिल जाएगा और 10x का hybrid zoom देखने को मिल जाता है और इस phone की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं छोटे छोटे एक्सरों से लिखा गया है तो यह directly compete करेगा Samsung Galaxy S20 Ultra के camera को और इस phone के कुछ बाकी specs के बारे में उतना भी clear अभी तक हमें नहीं पता है मतलब इसमें कैसा battery होगा, कैसा fast charging आपको मिलेगा या फिर इसका जो front camera है यह कैसा होने वाला है तो इन सभी चीज़ों के बारे में अभी तक हमें confirm नहीं पता है कि क्या होने वाला है तो आगे चलके जितना भी leaks इस phone के बारे में हमें पता चलेगा हम आपको जरूर update कर देंगे तो दोस्तों मैं एक चीज़ आप सभी को कहना चाहूंगा कि मुझे पता है कि यह phone हर किसी के लिए नहीं है हर कोई इस phone को effort नहीं कर पाएगा लेकिन इस phone से मतल इस concept phone से हमें यह पता चल जाता है कि आगे चलके आपको smartphone में क्या-क्या नए चीज़े मिल सकता है और क्या-क्या नए changes आप अपने phone में कर सकते हैं इन सभी चीज़ों के बारे में हमें idea हो जाता है तो आपको यह phone कैसा लगा Apex 2020 आप नीचे मुझे comment करके ज़रू बताइए तो दोस्तों आपको अगर यह phone अच्छा लगा हो या फिर मेरा वीडियो अच्छा लगा हो